तो हम देखते हैं Indian Contract Act 1872 क्या है? सबसे पहले इसके अंदर हम इसका introduction लेते हैं इसके introduction के अंदर सबसे पहले हम देखते हैं कि offer और acceptance क्या होता है offer क्या होता है? offer के अंदर जो person होता है वो अपनी willingness शो करता है दूसरे person को कि वो उससे कोई act या कोई act नहीं करवाना चाता है जिसके लिए Absistence वर्ड यूज करते हैं तो वो अपनी willingness शो करते हैं दूसरे person को कि वो उससे कोई भी anything कुछ भी कराना चाता है या नहीं कराना चाता है तो उसको हम offer कहते हैं तो offer और प्रपोजल भी कहते हैं, दूसर नाम प्रपोजल होते हैं, तो proposal और offer एक ही बात होती है, offer यह proposal होता है कि एक person अपनी willingness शो करता है, कि उसको दूसरे person से कोई काम कराना है या नहीं कराना, अब उसके बाद क्या होता है, second condition क्या होता है, acceptance की, तो acceptance क्या होता है जब जो second person होता है जिसको first person ने अपनी willingness शो किया है अपना offer किया है अपना proposal किया है जो second person उस चीज़ ये acceptance कर लेता है उसको मान लेता है कि ये मैं चीज़ करूँगा या नहीं करूँगा उसके लिए कुछ consideration उनके बीश में होता है तो जब वो उसको accept कर लेता है तो वो acceptance होती है अब acceptance और offer जब ये दोनों चीज़ एक साथ आ जाती है तो हमारा क्या बनता है agreement जब offer और acceptance एक साथ आ जाती है तो हमारा agreement बनता है उसको जब हम Indian contract टेक पढ़े हैं और जब सकार हमें देखने कि contract क्या होता है तो contract होता है जब agreement enforceable by law होता है तो वो contract बन जाता है तो ये हमारा introduction हो गया